नमस्कार विद्यार्थियों, आज अपने रसों के लक्षण और उदाहरण में करुण रस के बारे में चर्चा करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं करुण रस की परिभाषा। करुण रस की परिभाषा, प्रिय व्यक्ति अथवा इष्ट वस्तु के विनाश के कारण हृदय में जो विषाद अथवा शोक उत्पन्न होता है, वह अपने अनुकूल विभावादि का संयोग पाकर करुण रस के रूप में परिणत हो जाता है। अर्थात यदि किसी प्रिय व्यक्ति की मृत्यु हो जाए या कोई ऐसी जो इष्ट वस्तु थी, हमें प्रिय थी, वो नष्ट हो जाए, उसके कारण हमारे हृदय में जो दुख का, शोक का भाव उत्पन्न होता है और वही अपने अनुकूल विभाव, अनुभाव, संसारी का सहयोग पा करके रस रूप में परिपुष्ट हो जाता है। इस रस के अवयव है वो इस प्रकार है। इसका स्थायी भाव शोक होता है, इसमें आलंबन है प्रियजन का निधन अथवा इष्ट वस्तु का विनाश, यानी ये कारण होते हैं रस रूप में परिणत होने के। उद्दीपन है शमशान का दृश्य, शव को देखना, मृत प्रियजन से संबंधित वस्तुएँ, गुण एवं कार्यों का दर्शन। इसमें अनुभाव है देवनिंदा, भूमिपतन, रोदन, कंप, प्रलाप, स्तंभ, विवरण्य, ये इसमें अनुभाव के रूप में आते हैं। संचारी भाव है निर्वेद, मोह, अपस्मार, ग्लानि, व्याधि, दैन्य, जड़ता, उन्माद, चिंता, ये सारे इसके अंग है, आलंबन, उद्दीपन, अनुभाव और संचारी भाव। अब बात करते हैं हम इसके उदाहरण की। प्रिय मृत्यु का अप्रिय महासंवाद पाकर विष भरा, चित्रस्त सी निर्जीव सी हो गई हत उतरा, संज्ञा रहित तत्काल ही वह फिर धरा पर गिर पड़ी, उस समय मूर्छा भी अहो हितकर हुई उसको बड़ी। पंक्तियों में अभिमन्यु की मृत्यु हो जाने पर उत्तरा का शोक भाव व्यक्त हुआ है, जो आश्चर्य उत्तरा के स्थायी भाव के साथ विभावादि का संयोग पाकर के करुण रस में परिणत हो गया है। अर्थात जब अभिमन्यु की मृत्यु का समाचार चित्रा को मिलता है, उत्तरा को मिलता है सॉरी, तो उसके हृदय में दुख उत्पन्न होता है और वो तत्काल संज्ञा रहित हो जाती है, मूर्छित हो जाती है। ये सारे के सारे उसमें अनुभाव, विभाव और उद्दीपन होते हैं करुण रस की निष्पत्ति करने में। फिर हम अगले रस की बात करते हैं, अगला रस है अपना रौद्र रस। रौद्र रस की परिभाषा में शत्रुओं की चेष्टाओं, ललकार, गुरुजनों की निंदा, अपकार, मानभंग आदि से जागृत क्रोध, यानी क्रोध उसका स्थायी भाव होता है, तदनुरूप विभाव आदि का संयोग पाकर रौद्र रस के रूप में परिणत हो जाता है। यानी कोई ऐसी सामने कोई अपना शत्रु हो, दुश्मन हो, वो हमें ललकारे, चुनौती दे, या हमारे सामने हमारे गुरुजनों की निंदा करे या हमारा अपमान करे, ये सारे भाव मिलकर के रौद्र रस के रूप में निष्पत्ति हो जाते हैं। अब हम बात करते हैं इसके अवयवों की। तो स्थायी भाव इसमें है क्रोध, जो आश्रय के हृदय में रहता है। आलम्बन है शत्रु एवं उसके पक्ष वाले आताई व्यक्ति, यानी वो कारण है, शत्रु और सामने वाले वो जो व्यक्ति जो हमें दुखित करता है, पीड़ित करता है। इसमें उद्दीपन है शत्रु द्वारा किए गए अनिष्ट कार्य, अधिक्षेप तथा कठोर वचनों का प्रयोग करना, ये इसमें उद्दीपन का काम करते हैं। अनुभाव, नेत्रों का लाल होना, कंप, स्वेद, रोमांच, दांत पीसना, होंठ चबाना, कठोर वचन कहना आदि, ये सारे के सारे अनुभाव में आते हैं। संचारी भाव, मद, अमरस, उग्रता, स्मृति आदि, ये सारे संचारी भाव में आते हैं जो उसके पुष्टि करने में सहायक होते हैं रौद्र रस की। अब हम बात करते हैं इसके उदाहरण की। गर्भ के अर्भक काटन को, पटुधार कुठार कराल है जाको, सोई हो बूझत राजसभा, धनु को दलियो हो दलियो बल ताको। उपयुक्त पंक्तियों में शिव धनुष भंग होने पर परशुराम जी का लक्ष्मण के प्रति क्रोध वर्णित हुआ है, क्योंकि शिव का धनुष है वो लक्ष्मण परशुराम जी को बहुत ही प्रिय था और जब वो सभा में आते हैं उनको ये समाचार मिलता है तो वो लक्ष्मण के प्रति क्रोधित होते हैं। तो इसमें स्थायी भाव क्रोध हो गया। आश्रय परशुराम जी, यानी जिसके हृदय में रस निष्पन्न होता है वो आश्रय है, तो आश्रय है परशुराम जी। आलम्बन है लक्ष्मण, क्योंकि उनके कारण है। उद्दीपन यानी उसको तेज करने वाले, क्रोध को बढ़ाने वाले कारण है लक्ष्मण द्वारा परशुराम जी का परिहास करना, अपमान करना। इसमें अनुभाव है परशुराम जी द्वारा कुठार दिखाना, आंखें लाल करना, दांत पीसना, बोहें टेढ़ी करना, ये सारे अनुभाव, यानी जिसके रस हृदय में रस की निष्पत्ति होती है तो उसके शरीर से या अनुभवों से हमें पता चलता है कि क्या-क्या परिवर्तन हो रहे हैं। संचारी भाव है गर्व, आवेग, उग्रता आदि। तो इस प्रकार से ये है रौद्र रस है जो निष्पन्न हुआ। अब हम बात करेंगे अगले रस की। अगला रस है अपना वीर रस।
वीर रस का की परिभाषा है, उत्साह नामक स्थायी भाव जब अपने अनुकूल विभाव आदि से संयुक्त होता है तो वह वीर रस के रूप में परिणत हो जाता है। वीर रस के प्रमुख चार भेद किए गए हैं। नंबर एक युद्धवीर, नंबर दो धर्मवीर, नंबर तीन दानवीर, नंबर चार दयावीर। ये चार भेद है वो किए गए हैं वीर रस में वीरों के। इनमें से अधिकतर युद्धवीर का ही प्राधान्य स्वीकार किया जाता है। वीर रस के प्रमुख अवयव निम्नलिखित हैं। इसमें स्थायी भाव उत्साह होता है। आलंबन इसमें युद्धवीर के लिए शत्रु, यानी जो प्रकार माने गए उनमें आलंबन अलग अलग है। तो युद्धवीर के लिए हो गया शत्रु, दानवीर के लिए हो गया कोई तीर्थ स्थान या याचक है, कोई मांगने वाला, या कोई ऐसा पर्व या ऐसा अवसर जिसमें उसको दान देने का मौका मिले। धर्मवीर के लिए धार्मिक ग्रंथ और आदर्श महापुरुष, ये धर्मवीर के लिए आलंबन हो गए। दयावीर के लिए दया के पात्र, दयनीय व्यक्ति आदि। अब हम बात करते हैं उद्दीपन की। वीर रस में उद्दीपन कौन कौन हो सकते हैं? युद्धवीर के लिए शत्रु का पराक्रम, दानवीर के लिए अन्य दानदाताओं के दान, दान पात्र द्वारा की गई प्रशंसा, यानी लोग प्रशंसा करते हैं वो भी उद्दीपन का कारण होता है। धर्मवीर के लिए धर्म ग्रंथों में वर्णित धार्मिक इतिहास और फल स्तुति। दयावीर के लिए दयनीय व्यक्ति की दुर्दशा आदि, यानी जिस पर वो दया दिखाता है उसकी दुर्दशा भी एक उद्दीपन का कारण करती है, उसकी दयावीरता को वो बढ़ाती है। अब हम बात करें अनुभाव की। युद्धवीर के लिए गर्व सूचक वाक्य, यानी उत्साह बढ़ाने वाले वाक्य, ये अनुभाव है, वो बोलता है। रोमांच होता है। दानवीर के लिए याचक का आदर सत्कार करना, अपनी दानशीलता की प्रशंसा करना। धर्मवीर के लिए धर्म के लिए कष्ट सहन करना तथा धर्म के आचरण करना। दयावीर के लिए दया पात्र के प्रति सांत्वना आदि, ये सारे अनुभाव होते हैं। अब संचारी भाव, धृति, स्मृति, गर्व, तर्क, हर्ष आदि, ये सारे के सारे संचारी भाव होते हैं। सभी प्रकार के वीरों में धीरोदात्तत्व का गुण होना आवश्यक माना गया, यानी जितने भी ये वीर हैं इनमें धीरोदत्त वीर का गुण है वो होना आवश्यक माना गया है। अब हम बात करते हैं इनके उदाहरणों की। तो सबसे पहले हम लेते हैं युद्धवीर का उदाहरण। मैं सत्य कहता हूँ सखे, सुकुमार मत जानो मुझे, यमराज से भी युद्ध में प्रस्तुत सदा मानो मुझे। है और की तो बात ही क्या, गर्व में करता नहीं, मामा तथा निज तात से भी युद्ध में डरता नहीं।
ये गुप्त जी द्वारा रचित जयद्रथ वध नामक काव्य की पंक्तियाँ हैं। इसमें अभिमन्यु की वीरता का वर्णन हुआ है। अभिमन्यु अपने सारथी से ये सारी बातें कहता है कि मैं सच कहता हूँ, मैं कोमल नहीं हूँ, मैं यमराज से भी युद्ध कर सकता हूँ। मेरे सामने माता पिता भी आ जाए, मामा भी आ जाए तो भी मैं युद्ध में डरने वाला नहीं हूँ। अब बात करें हम दानवीर के उदाहरण की। मुझ कर्ण का कर्तव्य दृढ़ है, मांगने आए जिसे, निज हाथ से झट काट अपना शीश भी देना उसे। बस क्या हुआ फिर अधिक घर पर आ गया अतिथि जिसे, हूँ दे रहा कुंडल तथा तन त्राण ही अपने इसे। इन पंक्तियों में कर्ण की दानवीरता का वर्णन हुआ है। जब कर्ण के द्वार पर याचक के रूप में इंद्र है, वो अपने कव, कर्ण के कवच और कुंडल मांगने आता है तो इंद्र है वो उसे पता है कर्ण को कि इनके देने से मेरी मृत्यु हो सकती है, लेकिन फिर भी वो इंद्र को कवच और कुंडल देने के लिए सहर्ष प्रस्तुत हो जाता है। अब हम बात करें धर्मवीर के उदाहरण की। और जो टेक धरी मन माही, न छाई हो कोऊ करो बहुतेरो। धाक यही है युधिष्ठिर की, धन धाम तजो पे न बोल न पहरो। मातु सहोदर अवसुत नारी जू, सत्य बिना तीही होय न बेरो। हाथी तुरंगम ओ वसुधा बस, जीवहु धर्म के काज है मेरो। इसमें युधिष्ठिर की धर्मवीरता की व्यंजना हुई है। वो कह रहे हैं कि धर्म के लिए मैं ये सारे नारी, सुत, परिवार, वसुधा, हाथी, तुरंगम, इन सबको मैं है वो न्योछावर कर सकता हूँ। अब हम बात करते हैं आगे दानवीर के उदाहरण की, नहीं सॉरी दयावीर के उदाहरण की। देखत मेरे को जीव हने, सुनी के धुनि कोस हजारत धाऊं। और को दुख न देखी सको, जिहि भांति छुटे तिहि भांति छुटाऊं। दीन दयाल है छतरी को धर्म, तहु सीवी हो लग व्याधि नसाऊं। तू जानी सोचे कपोत के कपोल के पोतक, सॉरी तू जानी सोचे कपोत के पोतक, अपनी देह देव तोरी तो ही बचाऊं। उपयुक्त पंक्तियों में बाज रूप इंद्र से भयभीत शरणागत कबूतर के प्रति शिवी राजा के ये वचन उसकी दयावीरता को प्रकट करते हैं। और इन पंक्तियों में राजा शिवी ने कबूतर के प्राण बचाने के लिए अपने देह से मांस देने की भी प्रस्तुत हो जाते, तत्पर हो जाते हैं। अर्थात उनको कबूतर पर दया आती है और वो उसके जीवन की रक्षा करते हैं। तो आज हम हमने तीन रसों के बारे में अध्ययन किया, बाकी का हम कल पढ़ेंगे। धन्यवाद।